ITI electrical adventure channel में दोस्तों आपका स्वागत है। हम एमसीक्यू और फिल इन ब्लैंक्स का यहाँ पे चैप्टर वाइज चैप्टर वाइज यहाँ पे सोल्यूशन करा रहे हैं, जो कि आपका चैप्टर टू या चैप्टर पाँच जो भी हो, आप अपनी किताब से देख लीजिएगा। हम सेल एंड बैटरी के का चैप्टर वाइज एक चल रहा है तो सेल एंड बैटरी में हमने एमसीक्यू ख़त्म कर चुका है। उसके बाद जो भी फिल इन ब्लैंक्स होते हैं उनके बारे में आज यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे फिल इन ब्लैंक्स। इसके बाद हम लोग मिलान करो जो आपका आता है उससे भी क्वेश्चन उठाएँगे, कम से कम आठ दस क्वेश्चन उससे भी हम लेके आएँगे, ठीक है। तो पहले हम आते हैं यहाँ पे फिल इन ब्लैंक्स के जो बचे हुए पच्चीस क्वेश्चन, उसको यहाँ पे आज हम सॉल्व कर लेंगे और अदरवाइज आगे करेंगे, ठीक है। तो लिखा है इन्होंने, चार्जिंग के समय पॉजिटिव प्लेट का लेड सल्फेट में परिवर्तित हो जाता है और नेगेटिव प्लेट परिवर्तित हो जाता है। ये तो क्वेश्चन लगभग लगभग रिपीटेड हमको लग रहा है, ठीक है। तो <coughs> सॉरी, लेड सल्फेट चार्जिंग के समय जो पॉजिटिव प्लेट होता है लेड सल्फेट किसमें परिवर्तित हो जाता है, तो आपका पीबी लेड सल्फेट आपको पार, पारा लेड लेड पाराक्साइड में में तब्दील हो जाता है और नेगेटिव प्लेट आपका शुद्ध लेड यानी पीबी में चेंज हो जाता है, ठीक है। अट्ठाईस नंबर है, अट्ठाईस नंबर है, डिस्चार्ज के समय दोनों पॉजिटिव और नेगेटिव नेगेटिव प्लेट का एक्टिव पदार्थ में परिवर्तित हो जाता है। यानी डिस्चार्ज के समय दोनों जो पॉजिटिव और नेगेटिव प्लेट का एक्टिव पदार्थ होता है किस रूप में परिवर्तित हो जाता है। चार दिया है यहाँ पे अट्ठाईस नंबर का, तो किसमें हो जाएगा? डिस्चार्ज के समय दोनों पॉजिटिव, और जब डिस्चार्ज होता है तो सीधी वो आपका लेड सल्फेट बन जाता है, तो P B S O four हो जाएगा, P B S O four हो जाएगा। लेड पाराक्साइड ये होता है और शुद्ध लेड आपका यही होता है। देखिए आपको ये तीनों याद रख लेना है, शुद्ध लेड कब होता है, लेड सल पाराक्साइड कब होता है, लेड सल्फेट कब होता है, ये तीनों चीज़ को आपको याद रखना है, यही तीनों बस आपको याद रखना जरूरी है, ठीक है। उनतीस नंबर है, सेल की चार्जिंग के समय इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट से बनता है और खपत होती है, बनता है तेजाब या पानी। देखिए जब सेल को चार्ज करते हैं तो इलेक्ट्रोलाइट से, से यानी जब चार्ज करेंगे पानी से क्या बनेगा, खपत होती है, तेजाब बनता है, ठीक है। जो सब सेल को जब चार्जिंग में आप लगाते हैं तो जो इलेक्ट्रोलाइट आपका होता है, जो बैटरी के अंदर जो द्रव आप भरे होते हैं उसमें पानी और सल्फ्यूरिक एसिड होता है। जब से चार्जिंग में कर लगाते हैं जो उसमें जो पानी होता है वो पानी किसमें चेंज हो जाता है, आपका तेजाब में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है।
तीस नंबर है, सेल की चार्जिंग के समय इलेक्ट्रोलाइट से तेजाब पानी बनता है। देखिए सेल की चार्जिंग के समय इलेक्ट्रोलाइट से ये वाला उनतीस नंबर पानी की खपत होती है और तेजाब बनता है, ठीक है, चार्जिंग के समय, ठीक है। और यहाँ पे तीस नंबर पूछा है, सेल की चार्जिंग के समय इलेक्ट्रोलाइट की खपत होती है और बनता है। जब चार्ज करते हैं तो किसकी खपत होती है आपकी? पानी की खपत होती है और तेजाब आपका बनता है, ठीक है, वही चीज़ थी, सेम सेम। इकतीस नंबर है, नहीं नहीं नहीं, तीस नंबर में कुछ तो गड़बड़ दिख रहा है। सेल की चार्जिंग के समय इलेक्ट्रोलाइट से तेजाब बनता है, ठीक है, उल्टा कर रखा, तेजाब बनता है और खपत, और तेजाब की खपत होती है और पानी बनता है। नहीं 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 नहीं, यहाँ पे जो यहाँ होना चाहिए, दोनों क्वेश्चन में से तो एक ही चीज़ हो जा रहे हैं। अगर यहाँ डिस्चार्जिंग जब देता तब तेजाब की खपत होती और आपकी पानी बनती, ठीक है, यहाँ पे इस तरह होता। कब, किस समय, जब यहाँ पे डिस्चार्जिंग दे देता तब। यहाँ पे गलती से इसने चार्जिंग लिख दिया है, ठीक है, चार्जिंग रख के मानेंगे तो वही चीज़ हो जाएगा, पहले पानी, पानी की खपत होगी और तेजाब बनेगा, और डिस्चार्जिंग रखेंगे तो तेजाब की खपत होगी, पानी बनेगा, ठीक है। तीस नंबर है, सेल की चार्जिंग के समय इलेक्ट्रोलाइट की ग्रेविटी क्या होता है जबकि डिस्चार्जिंग समय इलेक्ट्रोलाइट की ग्रेविटी घटती या बढ़ती है, ठीक है। ग्रेविटी के बारे में पूछा है, जब आप सेल को चार्जिंग के समय लगाते हैं तो क्या होता है, उस, उसकी ग्रेविटी क्या होती है, बढ़ती है, और डिस्चार्जिंग के समय क्या होती है, घटती है, ठीक, बहुत अच्छा। बत्तीस नंबर है, बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट की बैटरी चार्ज की अवस्था दर्शाता है, क्या दिखाता है, कौन क्या दर्शाता देता है, तो इलेक्ट्रोलाइट जब दिया तो स्पेसिफिक ग्रेविटी यहाँ होगा, स्पेसिफिक ग्रेविटी बैटरी की चार्जिंग अवस्था को क्या करती है, दर्शाती है, स्पेसिफिक ग्रेविटी। तैंतीस नंबर है, इलेक्ट्रोलाइट की स्पेसिफिक <coughs> ग्रेविटी मापने के लिए प्रयोग किया जाता है, मतलब ग्रेविटी किससे मापा जाता है, तो आपकी स्पेसिफिक ग्रेविटी किससे मापा जाता है, हाइड्रोमीटर से, ठीक है। चौंतीस नंबर पूछा है कि पूर्ण चार्ज लेड एसिड सेल के इलेक्ट्रोलाइट की स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होती है और इसे स्पेसिफिक ग्रेविटी नीचे नहीं चार्ज, मतलब जब फुल आपकी बैटरी जब चार्ज होगी तो कितनी ग्रेविटी होती है, तो one point two eight five, ठीक है। डिस्चार्जिंग किससे नहीं होना चाहिए, वन मतलब ग्यारह सौ वन ग्यारह सौ अस्सी होता है, ग्यारह सौ अस्सी, ठीक है, यानी one point one eight zero से इससे कम आपको कभी भी डिस्चार्ज नहीं करना चाहिए। देखिए दिखा है, हाँ देखिए बहुत अच्छा इन्होंने दे दिया है, यानी one point two two charge का होना चाहिए, सॉरी चार्ज का होना चाहिए और डिस्चार्ज का one point one one eight होना चाहिए, ठीक है। पैंतीस नंबर है, पूर्ण चार्ज लेड एसिड सेल की वोल्टेज भी होती है, इसे भी से कम नहीं होने देना चाहिए, अन्यथा प्लेट पर क्या जम जाएगा, लेड सल्फेट जम जाएगा, ठीक है। तो क्या पूछा, full charge lead acid battery का वोल्टेज कितना होना चाहिए, दो वोल्ट होना चाहिए। इसे कितना कम नहीं चार्ज होने देना चाहिए, मतलब कितने डिस्चार्ज इससे ज़्यादा नहीं करना चाहिए, वन पॉइंट एट वोल्ट से नीचे डिस्चार्ज नहीं करना चाहिए, अन्यथा प्लेट पे क्या हो जाएगा, सल्फेट जम जाएगा, लेड सल्फेट क्या हो जाएगा, जम जाएगा, नहीं सल्फेट जम जाएगा, ठीक है, सल्फेट की परत। हाँ अब देखिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन, जब लेड एसिड सेल चार्ज करते हैं तब पॉजिटिव प्लेट का रंग कैसा होता है तथा नेगेटिव प्लेट का कैसा होता है और इलेक्ट्रोलाइट की कैसा होता है और सेल की वोल्टेज कहाँ पहुँच जाती है, ठीक है, जब चार्ज फुल चार्ज आपका प्लेट है तब। आप देखिए, आपने अगर जानते हो देखिए बहुत डीपली डीपली क्वेश्चन पूछा है, बहुत अच्छा लेवल का क्वेश्चन पूछा है। जब लेड एसिड सेल चार्ज करते तब पॉजिटिव प्लेट का रंग कैसा हो जाता है आपका, गहरा भूरा हो जाता है। यहाँ पे आप भरेंगे गहरा भूरा। नेगेटिव प्लेट कैसा हो जाता है आपका, स्लेटी हो जाता है, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट कैसा हो जाता है आपका, दूधिया हो कलर का हो जाता है। अब वोल्टेज क्या हो जाता है, अधिकतम हो जाता है। आप चाहे तो इस ऑप्शन को नोट कर सकते हैं। आप दो दो चार इसकी एक क्वेश्चन के साथ आपका चार क्वेश्चन तैयार हो गया यहाँ पे। थर्टी सेवन नंबर है, चार्जिंग के समय सेल का वोल्टेज बढ़ता है या घटता है, डिस्चार्जिंग के समय सेल का वोल्टेज घटता है या बढ़ता है, ये तो सबको पता है भाई, बढ़ता है और यहाँ पे घटता है, ठीक है, डिस्चार्जिंग में। अड़तीस नंबर है, थोड़ा सा टाइम लगेगा। हाँ, इलेक्ट्रोलाइट में सल्फ्यूरिक अम्ल पॉजिटिव आयन में और नेगेटिव आयन विभक्त स्प्लिट होता किसमें, इलेक्ट्रोलाइट में सल्फ्यूरिक अम्ल किसमें विभक्त होता है, जब पॉजिटिव रहेगा जो आपका एच टू ओ में विभाजित होता है, ठीक है, पॉजिटिव वाला हाइड्रोजन में, और जो नेगेटिव आपका होता है एस ओ फोर यानी सल्फ्यूरिक में आपका चेंज हो जाता है, अलग होता है, ठीक है। जब इलेक्ट्रोलाइट सल्फ्यूरिक अम्ल, इलेक्ट्रोलाइट में सल्फ्यूरिक अम्ल पॉजिटिव एच टू आयन और नेगेटिव एस ओ फोर में हो जाता है।
और 49 नंबर है, सेल चाहे चार्ज हो रहा हो अथवा डिस्चार्ज, इलेक्ट्रोलाइट के हाइड्रोजन आयन सदैव करंट बहने की। देखिए यहाँ पे इस बात को नोटिस करिए, इसने क्या कहा है कि सेल चाहे डिस्चार्ज हो या चार्ज हो रहा हो, इलेक्ट्रॉनिक हाइड्रोजन आयन सदैव करंट बहने के दिशा में चलते हैं, विपरीत दिशा में चलते हैं या समान दिशा में, ठीक है, चाहे चार्ज हो डिस्चार्ज हो। तो जो आपके आयन जो होते हैं हाइड्रोजन के, वो करंट के बहने की दिशा में यानी समान दिशा में हमेशा चलते हैं। ये आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है, फंसने वाला क्वेश्चन है, समान दिशा में चलते हैं। अगर आप इलेक्ट्रॉन समझ के मारेंगे तो इलेक्ट्रॉन आपका क्या चलता है, करंट के क्या करता है, विपरीत चलता है, लेकिन हाइड्रोजन का जो आयन है समान दिशा में चलता है, ठीक है। यहाँ से आपका कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। चालीस नंबर क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोलाइट से करंट का बहाव इलेक्ट्रॉन आयन होल्स के चलने के कारण होता है। किसके चलने के कारण होता है, इलेक्ट्रॉन्स के या आयन के या होल के, ठीक है। तो आपको हम बता दें जो सेमीकंडक्टर होता है वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स और होल का दिक्कत होता है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा आपका आयन। इलेक्ट्रोलाइट में करंट का बहाव किसके कारण होता है, आपके आयन के कारण होता है। उसके बाद इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, सेल के अंदर डिस्चार्जिंग के समय current positive negative positive negative की तरफ से चार्ज के समय पॉजिटिव नेगेटिव कैसे चलती है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा इकतालीस नंबर वाला, चार चार क्वेश्चन एक क्वेश्चन के बराबर है, इकतालीस नंबर अकेले। तो सेल के अंदर <coughs> डिस्चार्जिंग के समय करंट, डिस्चार्जिंग के समय आपका करंट नेगेटिव प्लेट से पॉजिटिव की तरफ की ओर चलती है और चार्जिंग के समय पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ बहता है, ठीक है, याद रखिएगा। सेल के अंदर डिस्चार्जिंग के समय करंट माइनस से प्लस की तरफ, चार्जिंग के समय प्लस से माइनस की तरफ बहता है आपका करंट। बयालीस नंबर है, लेड एसिड सेल को कितने वोल्ट से नीचे डिस्चार्ज नहीं करना चाहिए, कितने वोल्ट से, 1.8 वोल्ट बता चुका हूँ। और इसे चाहिए जिससे प्लेटों पर जमने से बचा जा सकता है, जिससे सल्फेट, सल्फेट बयालीस नंबर क्या हो जाएगा आपका, सल्फेट PbSO4, ठीक है, दोनों में, जिससे दोनों होगा यहाँ पे सर, जिससे दोनों प्लेटों पर, दोनों प्लेटों पर PbSO4 sulphuric, ठीक है, जमने से बच जाएंगे। सल्फ्यूरिक ये बोलते हैं, देखिए इसका मतलब सल्फेट, लेड सल्फेट जमने से क्या हो जाएगा, बच जाएगा, ठीक है। तिरालीस नंबर है, लेड एसिड सेल को बार बार डिस्चार्ज यो नहीं सॉरी, लेड एसिड सेल की बार बार चार्जिंग या डिस्चार्जिंग से बनी प्लेटों को प्लांटे या फ्यूरे प्लेट कहते हैं, जबकि प्लेटों पर एक्टिव पदार्थ के लेप पेस्ट को हाथों से भरने से बनी प्लेट को फ्यूरो प्लेट कहते हैं या प्लांटे प्लेट कहते हैं। ये इन्होंने पूछा तिरालीस नंबर। देखिए, लेड एसिड सेल को बार बार चार्जिंग और डिस्चार्जिंग से बनी प्लेटों को प्लाटे कहते हैं, ठीक है, प्लांटे, प्लांटे कहते हैं। ओहो, मैं क्या लिख दिया, प्लांटे कहते हैं। और हाथ से भरने बनी प्लेटों को फ्यूरे, फ्यूरे प्लेट कहते हैं। क्या कहते हैं? फ्यूरे प्लेट कहते हैं, ठीक है, प्लांटे और फ्यूरे, ठीक है। डिस्चार्जिंग से बनी प्लेटों को क्या कहते हैं? फ्यूरे प्लेट कहते हैं। जो हाथों से भरे होते हैं उसे फ्यूरे कहते हैं। चौवालीस नंबर है, ओहो चौवालीस नंबर, हाँ, की प्लेटें हल्की अधिक क्षमता वाली और फ्यूरे या प्लाटे प्लेट की अपेक्षा सस्ती होती है। चौवालीस नंबर क्वेश्चन बहुत कंफ्यूजन वाला है, आप एक बार इसे बढ़िया से गौर से पहले पढ़िए। तो यहाँ पे क्या भरेंगे, ठीक है, तो चौवालीस नंबर क्या हो जाता है कि प्लाटे की प्लेटें हल्की, नहीं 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 नहीं, चौवालीस नंबर का आपका हो जाएगा कि फ्यूरे प्लेटें हल्की अधिक क्षमता वाली होती हैं और प्लाटों की अपेक्षा सस्ती होती है, ठीक है। फ्यूरे जो होते हैं हाथ से भरे जाते हैं, ठीक है, ये फ्यूरे जो प्लेटें होते हैं हाथ से भरे जाते हैं, हल्की भी होती है, अधिक दक्षता वाली भी होती हैं और इनके प्लाटे से क्या होते हैं, सस्ते भी होते हैं। पैंतालीस नंबर है कि प्लेटों का गुण है कि फ्यूरले अपेक्षा अधिक हैवी लोड पर इनका एक्टिव मटेरियल झड़ जाता है, ठीक है। तो एक्टिव मटेरियल क्या हो जाता है इनका, झड़ जाता है, किन प्लेटों का, फ्यूरे का या प्लांटे का, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, फ्यूरे प्लेटों का गुण है कि गुण है कि प्लाटे की प्लेटों की अपेक्षा हैवी लोड पर इनका एक्टिव मटेरियल क्या हो जाता है, सेड जो होती है झड़ जाता है। इसका जो एक्टिव मटेरियल जैसे कहने वाला जो भी लेड पैराक्साइड जो लेड सल्फेट जो इस पे हो लगे रहते हैं वो क्या हो जाते हैं, हैवी लोड पे झड़ जाते हैं। छियालीस नंबर है, अधिक सेल, एक सेल में नेगेटिव पॉजिटिव प्लेटों की संख्या से अधिक होती है, क्या होती है, देखिए मैं बता दूँ, एक सेल में जो नेगेटिव प्लेटों की संख्या होती है पॉजिटिव प्लेटों से एक अधिक होती है, ठीक है। नेगेटिव की जो संख्या होती है एक हमेशा अधिक होती है। सैंतालीस नंबर है कि लेड एसिड बैटरी का टर्मिनल पोस्ट का व्यास डायमीटर टर्मिनल पोस्ट के व्यास से अधिक होता है। पॉजिटिव नेगेटिव की बात कर रहा है, ठीक है। तो जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है उसका व्यास मोटा होता है, नेगेटिव का क्या होता है, पतला होता है। बस इतना समझ लीजिए।
फोर्टी एट नंबर है, सेल में इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइट का लेवल प्लेटों के ऊपरी सिरे से ऊपर होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, नीचे होना चाहिए। तो क्या होना चाहिए? ऊपर होना चाहिए लगभग पाँच एम एम तक, ठीक है, पाँच एम एम तक आपका ऊपर होना चाहिए, पाँच से तीन एम एम, ठीक है, तीन से पाँच एम एम याद रखिएगा, ये पूछता क्वेश्चन। अब फोर्टी नाइन नंबर, सेपरेटर का मुख्य कार्य प्लेटों के नेगेटिव पॉजिटिव प्लेट के मध्य शॉर्ट सर्किट से क्या है, बचाव करना या बचाना, ठीक है, यहाँ पे बचाना, क्योंकि इधर पॉजिटिव प्लेट लग, बन, लगी होती है और यहाँ पे एक नेगेटिव प्लेट लगी होती है, इनके बीच में सेपरेटर भरे होते हैं जो दोनों को चिपकने से क्या करते हैं, बचाते हैं, ठीक है, बचाव करना। फोर्टी नाइन, पच-, पचास नंबर क्वेश्चन है, जब सेलों को सीरीज में जोड़ा जाता है तब वोल्टेज बढ़ती है तथा जब पैरेलल में जोड़ा जाता है तो क्या बोलते हैं, बढ़ती है, करंट बढ़ती है, ठीक है। हमने इस तरह पचास क्वेश्चन अपना इस, इस, इस भाग में कंप्लीट कर रखा है। अगर आपको वीडियो को अच्छा लगे तो अपने दोस्तों और फ्रेंडों को जरूर शेयर करें, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन आगे पूरे nimi से बन के आ रहे हैं।